पे सभी बच्चों का स्वागत है वेल्डिंग के सेशन में, वेल्डिंग के जोरदार एमसीक्यू सेशन में, जहां पे हम आईटीआई के लिए एमसीक्यू प्रैक्टिस करवा रहे हैं। बच्चों 6 तारीख आपके पेपर स्टार्ट हैं, तो यहां पे टाइम बहुत कम है, एक हफ्ते का टाइम है। इसी हफ्ते आप लोगों को प्रॉपर तैयारी करनी है, तो मोस्ट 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 welcome सबको यहां पे। तो बच्चों जैसा हमने कहा था कि आईटीआई के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ITI Welder के लिए कि सभी क्वेश्चंस को अच्छे से फोकस करके तैयार करे। सो let's start बच्चों, पहले क्वेश्चन से। कल के क्वेश्चन की पीडीएफ जो है बच्चों ऐप में डल चुकी है। मैंने आपको कहा था make it easy live classes app को डाउनलोड करें और उसके डॉक्स एंड ई बुक्स पे क्लिक करेंगे तो वहां पे आपको फोल्डर दिखाई देगा ITI Welder MCQ, वहां पे क्लिक करेंगे तो अपनी फाइल को आप डाउनलोड भी कर सकते हैं और अपने घर पे रख भी सकते हैं। चलिए बच्चों, सो let's start करते हैं बच्चों आज का सेशन। आज के सेशन में हमारा पहला क्वेश्चन है बच्चों, बिना देरी के फटाफट फटाफट। क्लियर है? चलिए चलिए, वेरी गुड वेरी गुड। चलिए बच्चों, अब सबको दिख रहा है, सुनाई भी दे रहा है ना, तो चलिए स्टार्ट करते हैं बच्चों सेशन को। तो पहला क्वेश्चन हमारा पास यहां पे है, चलिए we have a first question that is what would be the most appropriate joint preparation of arc welding of 12 mm thick plate। बच्चों 12 mm की थिक प्लेट की बात कर रहा है। अगर 12 mm की थिक प्लेट है तो बताइए सबसे अच्छा मोस्ट अप्रोप्रिएट ज्वाइंट प्रिपरेशन, ठीक है ना, सबसे उपयुक्त संयुक्त तैयारी ज्वाइंट को प्रिपेयर करने का कौन सा तरीका होगा? जल्दी आंसर करें बच्चों, जल्दी जल्दी आंसर करें। What will be the, बताइए, single V joint, double V joint, single U joint, square butt joint, जल्दी। एक सेकंड बच्चों, हाँ मैं जरा इसको लिंक कर दूं यहां से फाइल को, ताकि फाइल कंटिन्यूअस चलती रहे। एक सेकंड बस। क्लियर है बच्चों? आज यूट्यूब बहुत अटक रहा है बच्चे बीच बीच में, इसलिए जो है लेक्चर भी पांच मिनट लेट से स्टार्ट हुआ, क्योंकि ऑलरेडी लेक्चर जो है हम लोगों ने, हम पिछले दस मिनट से लाइव थे, लेकिन आप लोगों को दिखना लेट शुरू हुआ क्योंकि यूट्यूब ने जो है वो बार बार घुमा रखा था सर्वर एरर की वजह से, ना जाने कौन सा एरर इनको मिलता है। चलिए, तो यहां पे बच्चों पहला क्वेश्चन हमारा, मैक्सिमम बच्चों ने क्या आंसर दिया है, ए ए सी बी। लेट आने का बच्चों रीजन मैंने बता दिया है, मैं बस तेजी से शुरू ही कर रहा हूं इसलिए।
ठीक है ना। चलिए चलिए, तो यहाँ पे हमारा बच्चों साफ साफ है, we all know that that is single V butt joint. जब हम यहाँ पे जॉइंट की बात करते हैं तो we have a single V joint. चलिए अब सब सेट हो गया है, अब कोई दिक्कत नहीं है, फ्रेशली दोबारा से फाइल मैंने डाल दी है, कोई अटकने का कोई चांस नहीं। चलिए single V joint, that is A will be the correct answer. अब स्पीड पकड़ते हैं फटाफट। Small metal particles which are thrown out of the arc during welding along with the weld are called. तो बच्चों जब हम वेल्डिंग करते हैं तो हमें पता है वेल्डिंग करने के दौरान जो है वो छोटे-छोटे पार्टिकल जो है वो बाहर की तरफ गिरते हैं मोल्टन मेटल के, उनको हम क्या बोलते हैं बच्चों? इनको बोला जाता है क्या? स्पैटर। इनको बोला जाता है स्पैटर। स्पैटर जो है बच्चों एक तरह का डिफेक्ट है, क्योंकि बाहर गिरते हैं सॉलिडिफाई हो जाते हैं तो ये मेटल का एक पार्ट बन जाते हैं जो पूरी सरफेस को खराब करते हैं। तो याद रखिएगा उसको बोला जाता है स्पैटर, इसको हिंदी में भी स्पैटर ही लिखा जाता है, ठीक है ना। तो that is called spatter, clear है, that is called spatter. Please बच्चों जितने लोग लाइव हैं सभी आंसर दे और कल की तरह प्रॉपर सब लाइव आए, ठीक है। ये नहीं कि एक दिन का जोश, एक दिन का जोश एक दिन तक ही रहेगा फिर। चलिए फटाफट बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है बच्चों हमारा, which type of flux covered electrode is used in fusion welding of cast iron? Fusion welding of cast iron, cast iron की फ्यूजन वेल्डिंग में कौन सा फ्लक्स कवर्ड इलेक्ट्रोड यूज होता है बच्चों? याद रखिए basic type, cellulose type, rutile type या आयरन ऑक्साइड टाइप, जल्दी बताएँ। Which type of flux electrode is used in. तो बच्चों मैंने आपको कल बताया था कि यहां पे हमारे ज्यादा कोटिंग की, कास्ट आयरन की वेल्डिंग के लिए ज्यादा कोटिंग की जरूरत नहीं पड़ती है, तो यहां पे हम यूज करते हैं बेसिक टाइप ही। तो इसलिए याद रखिएगा the basic type flux covered, basic type flux covered. PDF नहीं मिल रहा है, मैं बता दूंगा बच्चों कहां है पीडीएफ। पीडीएफ डल चुका है आप लोगों का कल के सेशन का, और आज के सेशन का कल डल जाएगा। Next, by mixing oxygen and acetylene in different proportions different types of flames can be obtained. What type of flame will it be if these two gases are mixed in equal proportion? तो बच्चों सबको पता है जब ऑक्सीजन और एसिटाइलिन को हम आपस में मिला रहे हैं और दोनों को इक्वल प्रोपोर्शन में लेंगे तो कौन सी फ्लेम जनरेट होगी? तो बच्चों इससे आसान तो कोई क्वेश्चन होता नहीं, और आपको यकीन नहीं आएगा ये क्वेश्चन दो बार पेपर में आ चुका है जबकि कुछ भी नहीं है, न्यूट्रल फ्लेम। इसमें क्या सोचना है, किसी को कोई कंफ्यूजन है, मतलब ये क्वेश्चन आएगा तो आप कर ही लेंगे ना। Next question, acetylene can be dissolve in, acetylene बच्चों किसमें डिसॉल्व किया जाता है, डिसॉल्व होता है? तो बच्चों बहुत लोगों ने अपने फील्ड वर्क में गैस वेल्डिंग का यूज किया होगा, तो आप देखोगे सिलेंडर के अंदर जो है उसको डिसॉल्व बनाए रखने के लिए उसमें डिसॉल्व करते हैं एसीटोन, एसीटोन के साथ जो है एसिटाइलिन जो है वो रहता है सिलेंडर में, तो that is called acetone. Clear है, बड़ा इंपॉर्टेंट होता है जिससे वो उसको फॉर्म में बनाए रखता है, ठीक है ना, यूजेबल फॉर्म में। नेक्स्ट हमारे पास है बच्चों अगला question, That in coding of electrodes radiographic quantity electrode are indicated by the letter. Electrode की कोडिंग में बच्चों याद रखिएगा एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इससे आता ही आता है, तो अगर आपने कोडिंग ऑफ इलेक्ट्रोड अभी तक नहीं पढ़ा है तो जरूर पढ़ लीजिए, बड़ा इंपॉर्टेंट चैप्टर है कोडिंग और सिंबल, ये आपके पेपर में आने ही आने हैं, ये तय है, ठीक है ना। तो कोडिंग ऑफ इलेक्ट्रोड से आपके पास क्वेश्चन आता है बच्चों, ठीक है ना, कोडिंग ऑफ इलेक्ट्रोड से क्वेश्चन आता है कि रेडियोग्राफिक क्वालिटी इलेक्ट्रोड को हम किस लेटर से इंडिकेट करते हैं बच्चों, रेडियोग्राफिक क्वालिटी इलेक्ट्रोड को हम किस लेटर से इंडिकेट करते हैं बच्चों, याद रखिए किस लेटर से इंडिकेट करते हैं, that is by, that is by X, that is by X. Radiographic को हम दिखाते हैं एक्स से। सर जेरोथ लॉ का न्यूमेरिकल समझ में नहीं आया एप्लीकेशन पे, कोई बात नहीं बच्चों, जेरोथ लॉ तो समझा देंगे, बहुत आसान है, उसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है। अगर जेरोथ लॉ आपको समझ नहीं आया, कुछ भी नहीं है बच्चों, टेम्परेचर मेजरमेंट है, उसकी बात बाद में करेंगे। फिलहाल यहां पे देखें हम, why is oxidising flame considered suitable for welding of brass and bronze. तो बच्चों ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम जो है वो सुटेबल क्यों होती है ब्रास एंड ब्रोंज के, कल भी हमने बताई थी बच्चों, ऑक्साइड फॉर्मेशन से बचाने के लिए, है ना। तो यहां पे अब इसके हिसाब से आंसर करोगे तो क्या आएगा, इसके हिसाब से आंसर करोगे तो क्या आएगा, <clears throat> melting point of brass and bronze is high, no, ठीक है ना, हाँ। This type of flame helps retain colour of brass, ना। This type of flame avoids vaporization of zinc, this type of flame helps increasing speed of welding. अब देखो बच्चों यहां पे अब ऑक्साइड को लेके तो कुछ नहीं है, क्योंकि वैसे भी ये मेटल के साथ ऑक्साइड फॉर्मेशन होना नहीं है, तो आपको आंसर क्या ढूंढना है इन्हीं की प्रॉपर्टीज के ऊपर। तो जब हम बात कर रहे हैं ब्रास एंड ब्रोंज की, और ये ब्रास किससे बना है बच्चों, कॉपर और जिंक से बना है, तो जिंक के वेपराइजेशन का होने का चांस होता है बच्चों, तो इस टाइप की फ्लेम जो होती है वो जिंक के वेपराइजेशन को अवॉइड करती है, क्योंकि कॉपर के साथ जिंक होने की वजह से ही तो ब्रास बना है ना। तो याद रखिए जिसमें ब्रास में क्या होता है, साठ सत्तर परसेंट आपका कॉपर, तीस परसेंट आपका जिंक होता है, क्लियर है। तो याद रखिएगा ये जो है हमें, ये जो है ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम वो हेल्प करती है बच्चों to avoid vaporisation of zinc, zinc उड़ ना जाए उसको रोकती है, उसको बचाती है। प्लीज बच्चों सभी जगह शेयर करें सेशन को, कल से बच्चे ज्यादा होने चाहिए तभी फायदा है कि आप लोग जुड़ रहे हैं। मैंने आपको क्या कहा कि अगर आप आईटीआई में कुछ अलग ही करना चाहते हैं हमारे साथ, अलग मतलब कि शॉर्ट शॉर्ट सिलेक्शन लेना चाहते हैं, और मैं गारंटी बता रहा हूं हमने जेई में हजार सिलेक्शन दिए हैं बच्चों एक साल के अंदर, हजारों सिलेक्शन, मतलब वैकेंसी जितनी आई है उसका कम से कम नहीं तो फोर्टी फिफ्टी परसेंट सिलेक्शन दिया है वैकेंसी का, मतलब जो अंदाजन है वो है, रिकॉर्ड ना मांगने लग जाना क्योंकि रिकॉर्ड उतना ही है जितना एक्चुअल में है, तो एक्चुअल सिलेक्शन है वो लगभग लगभग चालीस परसेंट के आसपास है, बहुत अच्छा है बच्चों। तो ये समझ लीजिए, क्योंकि हम तो एक बहुत छोटी संस्था है, लोग कहाँ कहाँ पढ़ रहे हैं, लेकिन जेई लेवल पे जो रिजल्ट हम लोग दे रहे हैं Mechanical बहुत अच्छा है। तो यहाँ पे मुझे ये लगता है कि अगर हम जेई लेवल पे जो रिजल्ट दे रहे हैं ना उसका डबल ट्रिपल रिजल्ट दे सकते हैं आईटीआई लेवल पे, क्योंकि वैकेंसीज उससे भी ज्यादा रहती हैं। तो बच्चों आने वाले दिनों के लिए आप बिल्कुल सेफ समझिए अगर आप आईटीआई की वजह से इस चैनल पे हैं, ये मैं गारंटी बोल रहा हूं, और इसका इफेक्ट आपको दो महीने के अंदर मैं दिखाऊंगा, एक डेढ़ महीने के अंदर ही। चलिए तो यहाँ पे अगला क्वेश्चन बच्चों हमारे पास है, हीट इज मेजर्ड इन, तो बच्चों हीट किसमें मेजर होती है? हीट एनर्जी है बच्चों, एनर्जी किसमें मेजर होती है? या तो जूल में मेजर होती है या कैलोरी में मेजर होती है। तो ऑब्वियसली बात है बोथ ए एंड सी, तो D will be the correct answer, D will be the correct answer. बिल्कुल होना चाहिए बच्चों, तुम्हारा भी होना चाहिए। और टायर वन अगर आपका निकल गया तो टायर टू की पूरी जिम्मेदारी से हम लोग आपकी हेल्प करेंगे, पूरी जिम्मेदारी से, ठीक है ना, क्योंकि टायर टू को ढंग से कोई करवाता नहीं है आप लोगों के लिए, आईटीआई के लिए, लेकिन हम करवाएँगे, टेंशन ना लें। लेकिन टायर टू में अपनी पूरी जान झोंक दो, पहले निकाल के दो। Which statement applies to thermit welding? Thermite welding के लिए कौन सा स्टेटमेंट अप्लाई किया जाएगा बच्चों? It is hazardous due to very high temperature. ये बहुत खतरनाक है ज्यादा टेम्परेचर की वजह से। Once this process is initiated it can not be smoothened. एक बार ये प्रोसेस स्टार्ट होती है तो उसको धीरे नहीं किया जा सकता। This process can be considered to be a portable foundry. एक तरह से ये एक पोर्टेबल कास्टिंग की तरह है। तो बच्चों मुझे सारे पॉइंट बिल्कुल सही लग रहे हैं। यहाँ पे अगर हम बात करें थर्मिट वेल्डिंग की, तो थर्मिट वेल्डिंग के लिए ये सारे ही पॉइंट जो है वो बिल्कुल सही नजर आते हैं, है ना, क्योंकि ये एक क्विक रिएक्शन होती है, एक फास्ट रिएक्शन होती है थर्मिट मिक्सचर के साथ जो होती है। क्या बोलते हैं इसे? एक्सोथर्मिक रिएक्शन। समझ आ रही बात? क्या बोलते हैं इसे? एक्सोथर्मिक रिएक्शन। जो हीट बाहर निकालती है वो रिएक्शन ये कहलाती है। तो D will be the correct answer, बिल्कुल सही, सभी का लोगों का बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, ओहो ये फिर फिगर वाला क्वेश्चन होगा जिस वजह से इसके छतरे उड़ गए। तो मैं क्वेश्चन बताया था बच्चों क्या है, increase in carbon content of the metal will. अगर अच्छा क्वेश्चन है बच्चों, किसी मेटल में कार्बन कंटेंट अगर बढ़ता है, मेटल में कार्बन का कंटेंट अगर बढ़ता है तो क्या होता है? ये बच्चों क्वेश्चन जेई लेवल पे भी आया है पेपर में, ठीक है ना, तो आप भी बता सकते हैं इसका आंसर क्या होता है, ठीक है। तो मैं वैसे बता सकता हूं बच्चों इसका आंसर याद रखिएगा। अगर जो ऑप्शन दिए हुए हैं आपको उसके हिसाब से अगर आप बोलो तो एक तो एक की हार्डनेस बढ़ती है, है ना, मेटल में कार्बन कंटेंट बढ़ रहा है तो उसकी हार्डनेस बढ़ेगी, है ना, स्ट्रेंथ बढ़ेगी, ठीक है, और साथ साथ क्या होगा, उसकी वेल्डेबिलिटी डिक्रीज होती है बच्चों, डिक्रीजेज वेल्डेबिलिटी, उसकी वेल्ड करने की एबिलिटी जो है, क्षमता उसकी कम होती है, डिक्रीजेज वेल्डेबिलिटी, ठीक है ना। तो डक्टाइल में वेल्डेबिलिटी जो है वो ज्यादा बेटर होती है, कार्बन कंटेंट बढ़ने से वेल्डेबिलिटी जो है वो रिड्यूस होती है। तो याद रखिएगा आंसर दिए दोनों ही इसके करेक्ट आंसर हैं, क्लियर है। Next question, what does the term ripple, बहुत इंपॉर्टेंट बच्चों, रिपल वेल्डेड ज्वाइंट में रिपल का क्या मतलब है, जल्दी बताइए रिपल का क्या मतलब है? क्या shape of the weld bead को रिपल कहते हैं, डिप्रेशन इन बेस मेटल को रिपल कहते हैं, depth of fusion in metal या distance from electrode to metal? Very important question, ठीक है ना। ऐसे क्वेश्चन में बहुत कंफ्यूजन हो जाता है अगर पढ़ा ना हो। कंफ्यूजन क्या होना मतलब पता ही नहीं होता है, ठीक है ना। तो जो वेल्ड बीड का शेप होता है बच्चों उसको रिपल कहा जाता है, ठीक है ना। तो रिपल शब्द का क्या अर्थ है? That is the shape of the weld bead, shape of the weld bead.
वेरी गुड, आप लोगों की चैट जो है वो मुझसे पीछे पीछे है शायद, तभी मुझे सही समय पे आप लोगों का सही आंसर नहीं मिल रहा है, एक क्वेश्चन पीछे मिल रहा है, बट कोई बात नहीं, उसी हिसाब से देखते हुए चलेंगे। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। तो अगला क्वेश्चन है heating of a joint immediately after welding is called. तो वो heating of a joint immediately after welding, after welding जो है अगर हम हीटिंग कर रहे हैं किसी जॉइंट की, उसको हम क्या बोलेंगे? प्री हीटिंग बोलेंगे, पोस्ट बोलेंगे, लेट बोलेंगे, डिलेड। तो बच्चों यहाँ पे देखो हिंदी में भी वही लिखा हुआ है ताकि आप समझ ना पाए। अगर पहले और बाद लिख देंगे तो आपको आसानी से समझ में आ ही जाएगा। तो साफ साफ है, प्री तो नहीं बोलेंगे, प्री मतलब पहले है, प्री मतलब पहले है, ठीक है ना। लेट मतलब देर से है, डिले मतलब और भी धीरे है, पोस्ट मतलब उसके बाद है, तो पोस्ट मतलब जस्ट उसके बाद, that is the correct answer, post heating. Next question, what are the some short term symptoms of arc eye और वेल्डर्स फ्लैश। ठीक है, देखो बच्चों आर्क आई और वेल्डर्स फ्लैश के शॉर्ट टर्म वो क्या है सिम्टम। सिम्टम्स मतलब क्या होते हैं कि क्या हमें देखने को मिलता है, जैसे आ, बुखार, आपको आपका शरीर कांप रहा है तो ये क्या है, फीवर के सिम्टम्स है ना, कि आपको फीवर होने वाला, आपका शरीर कांप रहा है, आपको ठंड लग रही है, ठीक है ना। तो ऐसे ही बच्चों जो हमारा आंखों में आर्क आई या वेल्डर फ्लैश जो होता है इस तरह का शॉर्ट टर्म ही होता है, क्योंकि अगर आपकी आंख में चमक लग जाती है, लाइट लग जाना जिसे कहते हैं आर्क आई, तो वेल्डिंग में जो ये प्रॉब्लम होती है ये शॉर्ट टर्म ही होती है, कुछ समय रहती है लेकिन बहुत दर्द करती है। तो उसके उसको हम लोग जो है उसके सिम्टम्स क्या होते हैं, dry eye balls, eye balls आपकी ड्राई हो जाएगी, extremely eye pain, headache, nausea, ठीक है, इन्फेक्शन, कंजक्टिव कंजक्टिवनेस या एक्सेसिव विंकिंग या ब्लाइंडनेस ही हो जाए, ठीक है। बताएं इसमें क्या होगा बच्चों, इंपॉर्टेंट है ये भी। तो सबसे मेन सिम्टम क्या होता है कि आपकी आंखों में बहुत दर्द होगा, इरिटेशन सा होगा, हेडेक होगा, तो that is B will be the correct answer. हम सबको हुआ होगा, हम सबको कहीं ना कहीं जिन्होंने Mechanical के जो प्योर हैं, जिन्होंने वेल्डिंग करी उनको हुआ होगा। मेरे को तो दो दिन रहा था, बड़ा बुरा हाल, ठीक है ना। तो जो ज्यादा इस तरह का वर्क करता है और डायरेक्टली कॉन्टैक्ट में आता है उसको ये हो जाती है प्रॉब्लम। क्लियर है? Next question, a solid state welding process using a non consumable cylindrical tool is called. वो सॉलिड स्टेट वेल्डिंग प्रोसेस बच्चों जो एक नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड यूज करती है, सिलेंड्रिकल टूल इज कॉल्ड, बताइए। Resistance welding, friction stir welding, carbon arc welding या इलेक्ट्रोस्लैग वेल्डिंग। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, मतलब ऑप्शन के हिसाब से अच्छा है, बाकी तो ऐसा क्वेश्चन कईयों से पूछा जाता है, ठीक है ना। उसको हम क्या बोलेंगे यहाँ पे, that is called your carbon arc welding, that is called your carbon arc welding. Very good game player Shambhu Thakur ji, बहुत अच्छे, वेरी गुड वेरी गुड। चलिए बच्चों यहां पे हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
चलिए बच्चों अगला क्वेश्चन हमारे पास क्या है यहाँ पे, अगला क्वेश्चन पे अगर हम आते हैं, which one of the following is non destructive test. अब देखो बच्चों वेल्डिंग के टेस्टिंग को जरूर पढ़ के जाना बच्चे, जो भी वेल्डर के उसमें टेस्टिंग तो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, चाहे वेल्डिंग वेल्डर वाला हो या फिटर वाला हो, testing is very very important. सबसे अच्छे खासे क्वेश्चन बन सकते हैं, दैट इज कॉल्ड टेस्टिंग से। तो यहाँ पे अगर बोले which one of the following non destructive, तो बच्चों जिसमें तोड़ फोड़ की जाती है स्पेसिमेन के साथ, कि मानो मैं देखना चाहता हूं ये पेन कितना मजबूत है और ये मैं पेन को मजबूती इसकी तोड़ के ही देख सकता हूं, तो ये डिस्ट्रक्टिव टेस्ट होता है। और इसे बिना तोड़े मैं देख पाऊं कि भैया मैंने छू के बता दिया कितना बढ़िया है क्या, तो वो क्या होता है, वो नॉन डिस्ट्रक्टिव होता है। जैसे जनरली लाइट वाइट से किया जाता है, है ना, मतलब वही वाली बात है कि आपका ब्लड टेस्ट क्या है, डिस्ट्रक्टिव टेस्ट है। क्यों? क्योंकि आपका खून निकालना पड़ा है ना, तो कहीं ना कहीं आपको दिक्कत हुई, खून निकाल के आपका टेस्ट हुआ, दैट इज डिस्ट्रक्टिव टेस्ट। लेकिन आपने जाके एक्सरे कराया, वो नॉन डिस्ट्रक्टिव हो गया क्योंकि आपको कोई नुकसान नहीं, वो लाइट आपसे पास हुई, आपकी हड्डियां निकल के आ गई, ठीक है ना। तो यहां पे बच्चों impact test, tensile test, nick break test या मैग्नेटिक पार्टिकल टेस्ट, तो आप खुद ही देख सकते को खींचा जाएगा वो भी डिस्ट्रक्टिव है, निक ब्रेक टेस्ट में भी तोड़ा ही जाएगा, नाम से ही क्लियर है, ठीक है ना, समझ आ रही बात, तो वो भी डिस्ट्रक्टिव है। तो साफ साफ है बच्चों यहाँ पे क्लियर। बचा क्या आपका मैग्नेटिक पार्टिकल टेस्ट। बच्चों मैग्नेटिक पार्टिकल जो है हमारा वो नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट है, वो हमारा जो है वो नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट है। बिल्कुल सही, समझ में आई बात। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं बच्चों। अगला क्वेश्चन है sensitivity of a radiograph is assessed, the sensitivity of a radiograph is assessed by using a densitometer, densitometer, by using an image quality indicator, from the KVA used, from the source to work stand of distance. Source से वर्क का स्टैंड ऑफ डिस्टेंस मतलब दोनों के बीच की दूरी जो होती है, ठीक है ना, कितना पीछे से, <clears throat> ठीक है ना। तो यहां पे बच्चे अगर हम देखें तो यहां पे हमसे पूछ रहा है कि sensitivity of a radiograph is assess, sensitivity of radiograph कैसे एसेस हो सकती है, मतलब कैसे पता चल सकती है। तो हम कैसे पता कर सकते हैं, इमेज क्वालिटी इंडिकेटर से बच्चों, IQI जिसे बोलते हैं, IQI इमेज क्वालिटी इंडिकेटर से, that is IQI। Very good very good, B B B B B, बिल्कुल सही, IQI से। प्लीज बच्चे सब जगह बताते रहें कि भैया वेल्डर का क्लास चल रहा है, छह दिन मेहनत कर लो, आगे जाके एक से एक पेपर हैं, वो सब पेपर तुम्हारे यहाँ कराए जाएंगे वेल्डर के एक एक। अभी तक बच्चों की बड़ी शिकायत रहती थी कि सर वेल्डर का कोर्स, वेल्डर का कोर्स, वेल्डर का, इतना बेहतरीन कोर्स करवाऊंगा आपको इसके बाद, ये डीआरडीओ होने के बाद, कि आपके आने वाले जो भी पेपर हैं आराम से हलवे की तरह निकलेंगे, ये याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, Next question, which destructive test preparation the weld bead cutting by saw of 1.5 mm to 2 mm depth. देखो which destructive test preparation the weld bead cutting by saw of 1.5 mm to 2 mm depth. तो बच्चों किस डिस्ट्रक्टिव टेस्ट में हम ये कट मार के देखते हैं सॉ से, बताइए इनमें से। अब आपके हैं nick break test, T bend test, tensile test या फिलेट फ्रैक्चर टेस्ट। तो बच्चों याद रखिए यहां पे हल्का सा हम कट मार रहे हैं वो द हार्डनेस या इस पर्पस के लिए, that is by nick break test, that is nick break test. Nick से याद रखो थोड़ा सा, है ना। <clears throat> मैराथन लेके आओ सर, मैराथन लेके आएंगे बच्चे, पहले तीन दिन मेहनत करो, मतलब चार पांच दिन मेहनत करो सैटरडे को, तब उसके बाद करेंगे। कौन सा बच्चे प्रद्युम जी क्वेश्चन बताओ, अगर किसी में भी डाउट है या कुछ ऐसा लग रहा है कि गलती से कुछ अलग हुआ है तो प्लीज बताएं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। हर डाउट हर गलती को हम लोग क्लियर करेंगे। जैसे आ, कल के सेशन में भी कुछ बच्चों ने एक आधे क्वेश्चन में डाउट किया था, लेकिन मैंने वो चेक कर लिया था, बिल्कुल सही है, आप पढ़ सकते हैं, कोई समस्या नहीं है उसमें, क्लियर है। Which test the welded joint is subjected to push and pull forces alternately for a long period until the joint fails. तो बोल रहा है बच्चों वेल्ड किए गए जोड़ का कौन सा परीक्षण लंबी अवधि तक वैकल्पिक रूप से धक्का और खींचने के लिए किया जाता है जब तक कि जोड़ विफल ना हो जाए। तो बच्चों धक्का और खींचने के लिए, अब देखो धक्का और खींचना, पुश और पुल किसमें करेंगे बच्चों? पुश और पुल, पुश और पुल दो अलग अलग डायरेक्शन के हो गए, ऐसे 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 ऐसे, that is a cyclic. Cyclic मतलब फटीग बच्चे, साइक्लिक मतलब फटीग, जहां कोई चीज push pull push pull push pull की जाए, जो इस ऑर्डर में की जाती है उसे साइक्लिक बोलते हैं। साइक्लिक मतलब होता है फटीग, फटीग में साइक्लिक लोड से मतलब जो चीज तुम ऐसे सौ न्यूटन लगा के नहीं तोड़ सकते वो ऐसे ऐसे करके दस न्यूटन में भी टूट जाती है, है ना, that is a fatigue, clear, that is a fatigue failure, <clears throat> ठीक है। The ductility of a weld metal is measured by, किसी वेल्ड मेटल की डक्टिलिटी को कैसे मेजर करेंगे बच्चों? तो साफ है फटीग टेस्ट से तो फटीग लाइफ मेजर होगी, इंपैक्ट टेस्ट से टफनेस मेजर होती है, ठीक है ना, बेंड टेस्ट से बेंडिंग का पता चलता है, टेंसाइल टेस्ट से डक्टिलिटी का पता चलता है, ठीक है ना। तो A will be the correct answer, A will be the correct answer, <clears throat> ठीक है ना। Next question, what is the full form of WPS in welding? बच्चों डब्ल्यूपीएस वेल्डिंग में डब्ल्यूपीएस का क्या मतलब है, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, बताइए वेल्डिंग में डब्ल्यूपीएस का क्या अर्थ है बच्चों? डब्ल्यूपीएस जल्दी बताएं। That is called welder procedure qualification बच्चों, that is called welder procedure qualification. कहां है? C will be the correct answer, that is called welding procedure, sorry welder नहीं, वेल्डिंग प्रोसीजर क्वालिफिकेशन, डब्ल्यूपीसी, ठीक है ना, डब्ल्यूपीसी, डब्ल्यूपीएस, सॉरी एस होना चाहिए ना।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, which process is used to cut stainless steel metal. बच्चों इनमें से कौन सा स्टेनलेस स्टील एसएस मेटल को कट करने का काम करता है? इनमें से कौन सा एसएस मेटल को कट करने का काम करता है? दैट इज एसएस मेटल बच्चों, स्टेनलेस स्टील है, that is good with oxyacetylene से तो होगा नहीं सही से, है ना, ऑक्सीप्रोपेन भी हटा दो, it depends on the thickness. तो बच्चों साफ है, plasma arc cutting process, plasma arc cutting process, A A A will be the correct answer. Very good, जो बच्चे बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं, मजा आ रहा है उनको देखने में, और वो रेगुलर भी हैं तो और भी मजा आ रहा है, ठीक है ना। तो बच्चे बिल्कुल मेरा आशीर्वाद है कि तुम सबका सिलेक्शन इस बार होना ही होना है, बस इसी जी जान से लगे रहो, ठीक है, और आगे जाके वेल्डर बन के एक बढ़िया ज्वाइन करो, फिर और पढ़ाई करो, अपनी क्वालिफिकेशन इंक्रीज करो और बेटर पद पे बैठो, यही तो मौका है, ठीक है। Which, uh, which is the operation to, which is the operation to relieve residual stress. बच्चों रेसिडुअल स्ट्रेस से रिलीव पाने के लिए मैंने क्या बताया था, जब किसी चीज में हम लोग यहाँ प्रोसेस करते हैं तो उसके अंदर रेसिडुअल स्ट्रेसेस आ जाते हैं। रे-, रेसिडुअल मतलब जो स्ट्रेस रह जाते हैं उसके अंदर, उसको रिलीव करने के लिए फ्रॉम द वेल्डिंग पॉइंट हम लोग क्या करेंगे, इनमें से ड्रिलिंग, पिनिंग, प्री हीटिंग या पोस्ट हीटिंग। जल्दी बताएं बच्चों, रेसिडुअल स्ट्रेसेस से रिलीव पाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, हीटिंग करेंगे, और that heating is called post heating, that heating is called post heating, ठीक है ना, that heating is called post heating. D will be the correct answer. Next question बच्चों, what do you call a weld joint having small hole cavity due to entrapped gas packet. तो बच्चों साफ साफ है, किसी वेल्ड जॉइंट में अगर यहाँ पे स्मॉल होल कैविटी वगैरह फॉर्म होती है, जिसके वज-, जब वो कब होती है, जब गैस वगैरह अंदर रह जाती है और वो निकलती है, तो वहां पे छोटा सा कैविटी है, स्मॉल होल बन जाते हैं। तो इसमें से हम इस किस डिफेक्ट को बोलेंगे, lack of fusion, lack of penetration, spatter या पोरोसिटी। तो बच्चों that is called porosity, porosity is the gas defect, that is called porosity, porosity, ठीक है ना। What is the defect in a weld joint in which the weld metal melting through base metal resulting in holes. तो बच्चों यहाँ पे भी सेम उस तरह का क्वेश्चन है, क्या वो what is the defect in a weld joint, weld joint में वो क्या डिफेक्ट होगा, in which the weld metal melting through base metal resulting in holes, ठीक है ना। तो यहाँ पे वो कह रहा है एक वेल्ड जॉइंट में दोष क्या है जिसमें बेस मेटल के माध्यम से पिघलने वाले वेल्ड, वेल्ड धातु के परिणाम स्वरूप होल जा, होल हो जाता है, इस टाइप से कहना चाह रहा है। Excessive penetration, lack of penetration, burn through या डिस्टॉर्शन। अच्छा क्वेश्चन है बच्चों ये, क्योंकि जो क्वेश्चन स्पेशली आईटीआई लेवल पे ही देखने को मिलता है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। तो ऐसे क्वेश्चन में हम इसको क्या बोलेंगे, that is called, that is called, जल्दी बताएं, बर्न थ्रू। इसको बोलते हैं बच्चों बर्न थ्रू, जल के होली हो जाना, that is called burn through. C will be the correct answer, बिल्कुल सही। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, What is the name of the welding defect with weld metal contraction during welding process? What is the name of the welding defect with weld metal contract, contracting during welding process? Welding process के दौरान वेल्ड मेटल अगर आपका कॉन्ट्रैक्ट करने लग जाए, श्रिंक करने लग जाए, सिकुड़ने लग जाए, तो बच्चों यहाँ पे कौन सा डिफेक्ट कहलाएगा? ऐसे में ये कौन सा डिफेक्ट कहलाएगा? That is called distortion, excessive penetration, lack of penetration या पोरोसिटी। तो बच्चों नाम से क्लियर है, सिकुड़ना, डिस्टॉर्ट, शेप खराब हो जाना। शेप खराब हो जाने को क्या बोलते हैं? डिस्टॉर्शन। शेप खराब हो जाना, that is called distortion. Feel भी लिया करो तभी याद रहेगा, सिर्फ नाम से याद नहीं रहेगा। डिस्टॉर्शन, शेप का बिगड़ जाना, ठीक है ना। तो श्रिंक हो रहा है, कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है। Next, what is the name of the defect occurring, occurring to an unsteady hand in GMAW, gas metal arc welding? बच्चों what is the name of the defect occurring to unsteady hand in GMAW? ठीक है ना, overfusion, burn through, distortion, waviness. तो बच्चों गैस मेटल आर्क वेल्डिंग में जो कि मैनुअल होती है, ठीक है ना, तो उसमें जो है हमारा कौन सा डिफेक्ट देखने को मिलता है, ठीक है ना। तो ऑब्वियस ही बात है बच्चों, हमारे अनस्टेडी की वजह से, अनस्टेडी हैंड की वजह से, मतलब जो हैंड स्टेडी नहीं रहता, हिलता डुलता, तो क्या आएगी? वेवीनेस आएगी ना बीड में। बीड जो है वो सीधा सीधा नहीं चलेगा, इधर उधर इधर उधर हिलेगा। तो सिंपल है, लॉजिक से भी इसका आंसर आप कर सकते हो। सर हिंदी में भी बोला करो। ओके बेटा, जीएमएडब्ल्यू में एक अस्थिर हैंड, अस्थिर हिला डुला जो हाथ होगा उससे उत्पन्न होने वाले दोष को क्या बोलेंगे? तो उत्पन्न होने वाले दोष को हिला डुला वही बोलेंगे। तो वेवीनेस, वेवीनेस मतलब इधर उधर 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 निकल रहा है, ठीक है। अब इससे ज्यादा हिंदी में क्या बोलूं, बंगाली में बोलूं? What defects occur to a weld joint if it is provided with sufficient heat input? आप लोग हिंदी में पढ़ भी सकते हो यार, ऐसी की बात है। अगर मैं हिंदी में पढ़ा तो इंग्लिश में पढ़ लो, इंग्लिश में पढ़ो, हिंदी में दोनों में लिख के दिया है, ठीक है ना। What defects occurs to a weld joint if it is provided with sufficient heat input, ठीक है ना। वेल्ड जॉइंट में वो कौन सा डिफेक्ट होगा जो इनसफिशिएंट, मतलब पूरी तरह से हीट अगर ना दी जाए तब जो डिफेक्ट प्रोड्यूस होगा वो कौन सा होगा? पूरी तरह से अगर हीट ना दी जाए तो lack of fusion, lack of penetration, lack of metal deposit, uneven bead deposit. बहुत अच्छे ऑप्शन है, वेरी गुड। जहां दो तीन ऑप्शन ऐसे रहते हैं <clears throat> जिसमें कंफ्यूजन आ सकता है। बिल्कुल बच्चे ड्राइंग के लिए भी लेंगे क्योंकि ड्राइंग में काफी क्वेश्चन जो है वो कॉमन रहते हैं सभी, सभी आईटीआई के ब्रांचेस के लिए, ठीक है ना। तो यहां पे क्या है, दैट इज कॉल्ड, उसको हम क्या बोलेंगे बच्चों, that is called, that is insufficient, that is that is that is that is B B B B, बिल्कुल सही, lack of penetration, lack of penetration, ठीक है ना, हीट की अगर कमी की वजह से होगा तो। अगला क्वेश्चन बच्चों, which what gas combination will reduce spatter defect and improve arc stability in MIG welding process?
कौन गैस संयोजन वेल्डिंग मतलब एक स्पिक दोष को कम करेगा और एक मिग मैग वेल्डिंग प्रक्रिया में आर्क स्थिरता में सुधार करेगा? देखो बच्चों, कौन सी गैस का कॉम्बिनेशन जो है वो स्पैटर को कम करता है और आर्क की स्टेबिलिटी को बढ़ाता है, है ना। ऐसी वाली हिंदी ज्यादा अच्छी है गूगल से तो, ठीक है ना। तो कौन सा गैस कॉम्बिनेशन बच्चों यहां पे स्पैटर को कम कर रहा है और आर्क की स्टेबिलिटी को बढ़ा रहा है? CO2, neon, argon carbon dioxide, helium carbon dioxide या आर्गन कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन। जल्दी बताएं, जल्दी बताएं। Very good Mohit, Praveen, Sandeep, PK, Piyush, Pradyuman, Harsh, Mohit, Sandeep, Kapil, Vishal, Kantilal, Shivam, Ashish, बहुत बढ़िया। That is argon, carbon dioxide and oxygen. D will be the correct answer, D will be the correct. यहां पे मैक्सिमम बच्चों का answer B D B D B D B D आ रहा है, ठीक है ना। आर्गन भी एक बिल्कुल शील्डिंग गैस है बच्चों, आर्गन भी एक शील्डिंग गैस है, लेकिन यहां पे उसने मैं इसके लिए बोला है मिग, मिग के लिए, तो इसलिए हमने यहाँ पे कार्बन भी ले लिया, मिग वेल्डिंग प्रोसेस के लिए बोला है, ठीक है। आर्गन बिल्कुल आपका रहेगा, लेकिन ऑक्सीजन को भी यहाँ पे कंसिडर किया गया है, ठीक है ना। आर्क और CO2 ठीक है, आपका बी भी ऑप्शन बिल्कुल सही है, बी भी कोई गलत नहीं है, बी भी कोई गलत नहीं है, लेकिन हमने कई जगह इसलिए चेक भी किया इसको, D is the correct answer, ठीक है, D is the correct answer, ठीक है बच्चों, क्लियर है। बी सोचना आपका बिल्कुल सही था वहां तक तो। What are the types of joint in friction welding? Friction welding बच्चों किस तरह का जॉइंट हमें देखने को मिलता है? T joint, lap joint, butt joint, corner point, corner joint sorry, जल्दी बताओ किस तरह का। नहीं ले रहे बेटा नेम, क्या ले रहे हैं हम तो बच्चों को कुछ कुछ को खुश कर देते हैं बस नाम लेके। जैसे नदीबाबाद से फरमाइश आती है कि हमारा नाम लो पिंकी बिट्टू, तो वैसे ही ले लेते हैं थोड़ा थोड़ा बीच में, कोई बात नहीं है। देखो बच्चों यहाँ पे हमसे पूछ रहा है what type of joint in friction welding. Friction welding में कौन सा जॉइंट देखने को मिलता है बच्चों? फ्रिक्शन वेल्डिंग। फ्रिक्शन वेल्डिंग क्या होती है? जो आपस में घिसती है, घिस के जुड़ती है, है ना। तो जब घिस के जुड़ेगी तो सामने एंड टू एंड जुड़ेंगे बच्चों, that is called butt welding, that is called butt joint, है ना। आमने सामने जुड़ेंगे, that is called butt joint. समझ में आई बात? That is called butt joint. Clear है? तो लॉजिक से समझते रहोगे रिलेशन से तो कुछ याद नहीं, रटना नहीं पड़ेगा। What is the non consumable electrode of high melting point used in TIG welding? बच्चों सबको पता है टिग वेल्डिंग का नाम ही क्या है, बताओ। टिग वेल्डिंग का नाम ही क्या है? टंगस्टन इनर्ट गैस वेल्डिंग यार, तो टंगस्टन का इलेक्ट्रोड उठाओ ना, बात खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, what is also referred as a GTAW, gas tungsten arc welding? बच्चों टिग वेल्डिंग यार, ये क्वेश्चन आए हुए हैं, लगा लो पेपर में अब, ठीक है ना। Which method surfacing can be done in any position और इन एनी लोकेशन? बहुत बढ़िया, कौन सा मेथड वेल्डिंग का surfacing can be done in any, अच्छा किस मेथड से सरफेसिंग को हम किसी भी पोजीशन और किसी भी लोकेशन में कर सकते हैं, बताइए। बहुत अच्छा, shielded metal arc welding, TIG welding, MIG welding, submerged arc welding, जल्दी बताएं। Shielded metal arc welding, TIG welding, MIG welding, submerged arc welding, जल्दी बताएं। बहुत अच्छा क्वेश्चन। तो बच्चों एनी सरफेस एनी पोजीशन तो एक ही है जो खुद से की जाए, that is called shielded metal arc welding, S M A W, S M A W. Very good, very good, very good. Next question, which type of metal joined in friction welding? Friction welding में किस तरह के मेटल ज्वाइन होते हैं बच्चों? बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये भी, वेरी गुड, बहुत अच्छा क्वेश्चन। ये तो जेई के लिए भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है अगर ये सेशन अटेंड करते हैं तो। बताइए फ्रिक्शन वेल्डिंग के लिए, तो फ्रिक्शन वेल्डिंग में जरूरी है कि सिमिलर मेटल ज्वाइन करना? नहीं ना, घिसना ही तो है, डिसिमिलर मेटल से ज्वाइन कर लो, डिसिमिलर मेटल ज्वाइन कर लो, और उसके लिए तो और भी बढ़िया है, इसीलिए उसके लिए प्रेफर भी की जाती है। तो B will be the correct answer, very good, B will be the correct answer. Next question बच्चों, which method is suitable for surfacing method to have a smooth and thin layer? Which method is suitable for surfacing method to have smooth and thin layer? Surfacing method के लिए स्मूथ और thin layer, MIG welding, shielded metal arc welding, plasma या सबमर्ज आर्क वेल्डिंग, जल्दी बताएं, <clears throat> जल्दी बताएं। Which method is suitable for surfacing method to have a smooth and thin layer? Smooth and thin layer बच्चों, प्लाज्मा, बिल्कुल सही, सबका आइडिया बिल्कुल सही है, that is called plasma welding, that is called plasma welding. C will be the correct answer. Next question, what crystal is used in laser beam welding? Laser beam welding में बच्चों कौन सा क्रिस्टल यूज किया जाता है? बचपन से नाम सुनते हैं रूबी, रूबी, रूबी क्रिस्टल, ठीक है ना, याद रखना, रूबी को तो कैसे भूल जाओगे तुम, याद रखो रूबी क्रिस्टल, ठीक है। Next question, Monel metal is an alloy of, Monel metal is an alloy of, Monel metal बच्चों एलॉय याद रखिएगा बच्चों, आपके कोर्सेज में है, सिलेबस में एलॉय हो गया, हीट ट्रीटमेंट हो गया, बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो Monel metal is an alloy of nickel and copper, nickel and chromium, nickel chromium and iron या कॉपर एंड क्रोमियम, जल्दी बताएं। मोनल मेटल बहुत फेमस एलॉय है बच्चों, बहुत फेमस एलॉय है, जल्दी बताएं। मोनल मेटल किसका है? निकल, निकल बेस्ड एलॉय है बच्चों, Monel metal, that is called nickel and copper, nickel and copper, clear है, nickel and copper. Next question, very good, very good, very good, बहुत स्पीड में करा दिया बच्चों मैंने आपको क्वेश्चन, ठीक है ना, बहुत स्पीड में। The iron, iron ore mostly use for the production of pig iron is, वो आयरन ओर कौन सा है बच्चों जिससे पिग आयरन का प्रोडक्शन करते हैं हम लोग, ठीक है ना, वो कौन सा आयरन है? ये आयरन के ओर दिए गए बच्चों, मैग्नेटाइट, हेमेटाइट, लिमोनाइट, सिड्राइट, बताइए इनमें से कौन सा ओर है जिससे हम पिग आयरन का प्रोडक्शन करते हैं बच्चों? That is called, that is called, that is कौन सा है?
Hematite, that is called hematite. The iron ore is called hematite. याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, बहुत बार पूछा जाता है। मेटलर्जी हम, हमेशा इंपॉर्टेंट रही है बच्चों, आईटीआई के लिए हो या जेई के लिए हो, सभी के लिए, बट आईटीआई के लिए जो है वो नंबर ऑफ क्वेश्चन बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक है ना, नंबर ऑफ क्वेश्चन जो है वो बहुत ज़्यादा होते हैं। क्लियर है बच्चों? वेरी गुड वेरी गुड। ऐसे जुड़ते जाइए बच्चों, मैं भी क्वेश्चन और निकालता रहूंगा आप लोगों के लिए, बढ़िया बढ़िया, और ज़्यादा भी क्वेश्चन करते रहेंगे। आज मैंने स्पीड ज़्यादा पकड़ ली इसलिए क्वेश्चन ज़्यादा हो गए हैं, जल्दी खत्म। Combined carbon in iron makes the metal, combined carbon in iron makes the metal, ठीक है। और प्लीज बच्चों अगर आपको सही लग रहा है तो आप कमेंट में लिखिए कि बढ़िया सर और क्वेश्चन लाएं और अच्छे से, तो मैं और भी क्वेश्चन बढ़ाऊंगा आप लोगों के लिए, ठीक है। कंबाइंड कार्बन, और अगर आपको तेज लग रहा है कि जल्दी जल्दी निकल रहे हैं थोड़ा समझाओ तो तब वो भी बताइएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। मैं जल्दी के हिसाब से इसलिए कर रहा हूं ताकि ज्यादा क्वेश्चन आप कर पाए, इतना टाइम कम है हमारे पास। Combined carbon in iron makes the metal, ठीक है। कार्बन को हम कंबाइन करते हैं आयरन के साथ तो मेटल को क्या बनाता है, ऑब्वियस बात है सॉफ्ट तो नहीं बनाएगा, क्या बनाएगा, हार्ड बता, हार्ड बनाएगा। अब हार्ड क्लियर है, हार्ड बनाएगा, हार्ड बनाएगा, ये बात तो क्लियर है हार्ड, लेकिन given a coarse grain crystalline structure देगा या फाइन ग्रेन क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर देगा, ये बड़ा अच्छी बात है। तो याद रखिए बच्चों, बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि हार्ड तो बनाएगा आयरन को, लेकिन उसके साथ फाइन ग्रेन क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर बनाएगा, फाइन ग्रेन क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर बनाएगा। तो D will be the correct answer, D will be the correct answer, ठीक है ना, D will be the correct answer. समझ में आया बच्चों बात, ठीक है ना, बिल्कुल बिल्कुल। अभी तो मैं थोड़ा सा उतना साफ नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि मेरे माउथ अल्सर हो रखे हैं, जिसकी वजह से उतना साफ आवाज नहीं आ रही होगी, क्योंकि बड़ा दर्द हो रहा है बोलते हुए, लेकिन एक आध दिन में ठीक हो जाएगा तो बड़ी अच्छी आवाज आएगी, मेरी आवाज बहुत साफ है मेरी। Grey cast iron is dash then white cast iron. बच्चों बताओ, ग्रे कास्ट आयरन सॉफ्टर होता है व्हाइट कास्ट आयरन से, हार्डर होता है, कॉपर होता है। याद रखिए बच्चों, <clears throat> types of, types of stainless steel, sorry types of steel बोलूंगा मैं बस, types of steel and types of cast iron, ठीक है ना। स्टील में मैं बोल देता हूं जैसे माइल्ड स्टील है, सॉफ्ट स्टील है, किल्ड स्टील है, तो ये दोनों चीज जरूर बहुत अच्छे से करके जाएं, मतलब डिटेल में अच्छे से करके जाएं कि किसमें क्या अंतर है और क्या कार्बन परसेंटेज है, ठीक है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे क्या बोल रहा है, ग्रे कास्ट आयरन जो है वो व्हाइट कास्ट आयरन के कंपेयर में क्या है बच्चों, ग्रे, ग्रे होता है बच्चों ज्यादा कार्बन की वजह से, ठीक है, फ्लेक्स फॉर्मेशन की वजह से। तो ग्रे कास्ट आयरन में जो होता है वो फ्लेक्स टाइप में, इसमें याद रखिएगा, इसमें जो है ऐसा, ऐसा निडल शेप इस तरह का फूला फूला सा स्ट्रक्चर होता है, फूला फूला सा स्ट्रक्चर, मतलब अगर आप दबाएंगे तो ये ऐसा हो जाएगा। तो that's why grey cast iron जो होता है वो व्हाइट कास्ट आयरन के कंपेयर में क्या होता है, ज्यादा सॉफ्टर होता है, ज्यादा सॉफ्टर होता है, फूला हुआ रहता है। क्लियर है ना? A will be the correct answer, A will be the correct answer.
सौ क्वेश्चन डेली कर पाए। Which is not the use of divider, which is not the use of divider, इनमें से डिवाइडर का कौन सा यूज नहीं है बच्चों? टू डिवाइड कर्व और straight line into the desired number of equal part, बिल्कुल सही है भाई, डिवाइड कर सकता है divider. To transfer dimensions from one part of the drawing to another part, बिल्कुल। To set off given distance from the scale to the drawing, ठीक है ना भाई, स्केल से ड्राइंग का एक डिस्टेंस बता सकता है डिवाइडर कितना क्या है, ठीक है। जो नहीं कर सकता वो क्या है, not the use of divider, that is the to draw circle. Divider से हम क्या नहीं कर सकते, सर्कल ड्रॉ नहीं कर सकते ना, डिवाइडर से हम क्या नहीं कर सकते, सर्कल ड्रॉ नहीं कर सकते, ठीक है। समीर कृष्णा जी कह रहे हैं ट्वेंटी का आंसर गलत है, अभी देख लेंगे बेटा ट्वेंटी का क्या है, कोई बात नहीं, अभी देख लेंगे, ठीक है। हाँ समीर कृष्णा जी आपकी रिक्वेस्ट हमने बिल्कुल एक्सेप्ट कर ली है, अभी दोबारा चेक कर लेंगे उसे, कोई टेंशन नहीं, ठीक है। चलिए बच्चों यहाँ पे 50 क्वेश्चंस मैंने लेके आने थे, लेकिन आज 40 लेके आया और वो भी बहुत तेजी में निकल गए, ठीक है। तो 10 क्वेश्चन थोड़ा शॉर्ट रह गए हैं, कल मैं इसकी जगह पे आपको 50 के 60 करा दूंगा, टेंशन नहीं, ठीक है। थोड़ा 10 क्वेश्चन जो है वो शॉर्ट रह गए आज मेरे से, ठीक है, वो फाइल में फॉर्मेट में नहीं चढ़ रहे थे तो मैंने छोड़ दिए, ठीक है। अब जब मैं वापस आ जाता हूँ क्वेश्चन पे, ठीक है, और बढ़िया लगा बच्चों, आप लोग रेगुलर हैं, ये अच्छी बात है, क्योंकि सेकंड डे से पता चल जाता है कि बच्चे कितने रेगुलर हैं। अब मैं कल आप लोगों के लिए और भी ज़्यादा मेहनत करके आऊँगा, सिर्फ इसलिए क्योंकि <clears throat> आप लोग जो हैं वो सही वे में मेहनत कर रहे हैं, और जो मेहनत कर रहा है उसके साथ हम पूरी तरह से, पूरी तरह से जो है यहाँ पे साथ देंगे, सपोर्ट करेंगे, पूरी मेहनत करेंगे, ठीक है। मैं वापस आ रहा हूँ बच्चों पीछे वाले क्वेश्चन पे, ट्वेंटी बोल रहे थे ना समीर, एक सेकंड बच्चों, ट्वेंटी पे वापस आते हैं। बच्चा कह रहा था ट्वेंटी, मेरा बस जो शक है ट्वेंटी वही ना हो, वो डब्ल्यू पी एस वाला वही तो नहीं है ट्वेंटी, हाँ डब्ल्यू पी एस वाला, यस यस यस। ये बच्चों मैं भी उस टाइम जल्दबाजी में कह रहा था that is not qualification, W P S होना चाहिए, मैंने बोला भी था, दैट इज हमने ये गलत मार्क कर दिया, बिल्कुल सही है बच्चों। समीर जी ने अच्छा भाई याद दिला दिया वापस, मैं वापस आने ही वाला था इसमें, दैट इज स्पेसिफिकेशन, क्योंकि एस है ना, तो दैट इज स्पेसिफिकेशन, ठीक है ना, that is specification, okay please सभी बच्चे स्पेसिफिकेशन क्लियर है, ठीक है ना, तो सभी लोग ठीक कर लेना इसे, दैट इज डब्ल्यू पी एस। मैं उस टाइम बोल भी रहा था नेक्स्ट करते करते, फिर मैंने कहा चलो देखेंगे आगे चेक कर लेंगे, ठीक है ना। हाँ पीडीएफ में बताया तो बच्चों आपको कहाँ मिलेगी, इसकी भी पीडीएफ जो है कल की क्लास से पहले पहले डल जाएगी। आप उसके लिए क्या करा करें, make it easy live classes की ऐप को खोलें, सॉरी ये तो टेस्ट सीरीज है ना, make it easy live classes की ऐप को खोलेंगे, मैं आपको बता दे रहा हूँ ऐसे ही।
देखो मैं बता देता हूं, आप make it easy live classes की ऐप को डाउनलोड करो बच्चों, ठीक है। Make it easy live classes की ऐप, उसमें यहाँ पे एक फोल्डर होगा, जब आप लॉगिन कर लेंगे, रजिस्टर्ड कर लेंगे, डॉक्स एंड ई बुक्स करके, docs and e books, docs and e books करके, और डॉक्स एंड ई बुक्स पे जब आप क्लिक करेंगे तो तब आपको यहाँ पे पीडीएफ वो एक फोल्डर दिखाई देगा बच्चों, आईटीआई वेल्डर करके। उसको क्लिक करोगे तो वहां पे आजकल की फाइल जो है वो ऑलरेडी डली हुई है। मैं आपको दिखा देता हूं सो दैट आप लोगों को मिल जाए। लाइव क्लासेस की ऐप को डाउनलोड करोगे बच्चे, दिख रहा है क्या दिख रहा है, मैं आपको दिखा दूं, ठीक है। ये देखो, ये लाइव क्लासेस की ऐप को डाउनलोड करोगे, इसमें थर्ड फोल्डर दिख रहा है डॉक्स एंड ई बुक्स करके, डॉक्स एंड ई बुक्स, ये ओपन करोगे, ठीक है। तो ये docs and e books, net नहीं चल रहा है क्या? ठीक है, एक सेकंड बच्चों, मेरा नेट डेटा खत्म हो गया, ठीक है। बस आप लोग इसी में देखिएगा बच्चों, डॉक्स एंड ई बुक्स करके मेरा इंटरनेट एरर आ रहा है, ठीक है। तो आप इसी में देखिएगा, ये ओपन करके डॉक्स एंड ई बुक्स करके देखो, डॉक्स एंड ई बुक्स करोगे तो यहीं पर आपको दिखाई देगा, देखो आईटीआई वेल्डर करके, ठीक है ना, यहीं पर आपको दिखाई देगा अपना आईटीआई की वेल्डर करके वो फोल्डर। उसको क्लिक करोगे तो उसके अंदर पीडीएफ होगी, उस पर जब पीडीएफ ओपन करोगे तो उसमें दो नेम आएंगे, यहाँ पे आएगा एक नेम आएगा क्या, एक आएगा डाउनलोड टू योर ड्राइव और एक आएगा डाउनलोड टू योर फोन। तो डाउनलोड टू योर फोन करोगे तो अपने पास आ जाएगी। क्लियर है? चलिए, thank you very much guys. इसके बाद फिटर वाले फिटर की क्लास स्टार्ट होने वाली है दस मिनट में। फिटर की क्लास वाले फिटर में जाएं, और हिंदी में भी है बच्चे, ऐसे ही तो पीडीएफ है, हिंदी में ही तो है ये, ये हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही तो है पीडीएफ, ऐसे ही है पीडीएफ उसमें, ठीक है ना, हिंदी इंग्लिश दोनों में ही है बच्चे। कृष्णा कुमार जी, हिंदी इंग्लिश दोनों में ही है।